नमस्कार दोस्तों मैं आजय सिंग आपका स्वागत करता हूँ ससी मेकर के यूटूब चैनल में दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा मैथ के चार अती महतपूर प्रस्ण दोस्तों जो सभी परिशाओं में पूसे जाते हैं दोस्तों आप कोई सा भी गौर्णमेंट एक्जाम देंगे तो आपके पेपर में यह सब प्रस्ण हमेशा देखने को मिलेंगे दोस्तों मैथ में कुछ सेट वाटन के प्रस्ण होते हैं जो बार-बार परिशाओं में पूसे जाते हैं और जिन प्रस्णों को आपको सॉल्व करने में ज्यादा टाइम लगता है उन यह जिसकी सहब्स्तों आप इन सबी प्रस्णों को सॉल्व करने के लिए लिए इस वीडियो में आपको बहुत ही आसान्ट कृक्त बताऊंगा जिसकी सहयता से दोस्तों आप इनन पर यह सॉल्ब करेंगे मात्र कुछी सेकेंड में तो आए दोस्तों देखते हैं मैंट्स के चार अतीम हमेहदपूर प्रस्न देखिएगा दोस्तों पहला कोस्चन ने और यह प्रस्न बहुत बार पर प्रस्षा हमें पूछा जा चुका है और इस टाइब के हमेशा प्रस्न पूछे जाते हैं तो कैसे सॉल्म किया जता है बिना पेन उठाए समझेगा प्रस्ण कह रहा है करीम की उम्र 15 बर्स पहले जितनी थी से 15 बर्स बाद चार गुना होगी करीम की बरतमान उम्र कितनी है यह चीज पूछ रहा है ठीक है यानि कहने का मतलब है प्रस्ण समझ लीजिएगा करीम की उम्र 15 बर्स पहले जितनी थी कह रहा है उके बाद करेंगे ज्यादा टाइम लगेगा इसह रहेंगे यानि हम आप्शन से solve करेंगे और कुछी सेकेंड में answer मिल जाएगा पूछ कह रहा है दोस्तो प्रस्न यहां पूछ रहा है करीम की बरतमान उम्र कितनी है माल लेंगे दोस्तो करीम की बरतमान उम्र 40 बरस है ठीक है करीम की बरतमान उम्र 40 बरस है तो 15 बरस पहले दोस्तो क्या हो जाएगा 15 बरस बात क्या होगा यानि बर्तमान उम्र 40 बर्स है तो 15 बर्स बात क्या हो रहा होगा दोस्तों 15 बर्स बात क्या उम्र होगा 40 में 15 जोड लेंगे तो क्या हो जागा 55 हो जाएगा ठीक है 55 बर्स क्या दोस्तों ये 25 का 4 गुना है 55 25 का 4 गुना 15 हैं नहीं है 25 का 4 गुना 100 होता है तो इसलिए दोस्तों क्या होगा पहला option गलत हो जाएगा पहला option गलत हो जाएगा प्रस्ण पढ़िएगा करीम की बर्तमान उमर 15 बर्स पहले जितनी थी से 15 बर्स बार चार गुना होगी यह चीज कह रहा है घटा लेंगे 10 वर से दोस्तों क्या होगा से 15 वर से 15 वर upward ये कितनी उम्र हो जाएगी 25 से 15 वर बाद क्या करेंगे 25 मेइं 25 जोलेंगे ये क्या रहें दोस्तों 40 वर्स क्या यह दोस्तों 10 का 4 गुना है 4010 का चार गुना है 40 तो आप ऑलेंगे यह वाला option क्या हो जाएगा सही हो जाएगा तो मैं उमीद करता हूं दोस्तों आप इस question को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ गया होंगे इसे दोस्तों आप बिना पेन उठाए भी solve कर सकते हैं यह तो आपको समझाने के लिए इतना किया हूं अगर जो आप practice में आ जाएंगे प्रैक्टिस करने लगेंगे तो question देखेंगे तुरंत answer टीक कर देंगे ठीक है देखिए एक बार और समझा देता हूं देखिएगा यह जो 25 बरस है इसी को ले के समझा देता हूं देखिएगा करीम की उम्र 15 बरस पहले जितनी थी से 15 बरस बाद 4 गुना होगी करीम की बरत दोस्तों दोस्तों यही option क्या हो गया सही हो गया इस टाइप के दोस्तों प्रसन है तो आप ऐसे solve कीजिएगा और किसी भी परिष्छा में दोस्तों यह प्रसन पूसा जाया तो आप बिना x माने ही solve करिए कुछी सेकेंड में answer दे लेंगे नेक्स्ट कोष्चन देखिएगा दोस्तों अगला कोष्चन है दूसरा कोष्चन दूसरा कोष्चन भी most important है हमेसा दोस्तों यह परिषा भी पेपर में पूचा जाता है ठीक है यह प्रसन क्या है समझेगा प्रसन कह रहा है एक दुकंदार कुल माल के आधे को 40 percent के लाब प question को कैसे solve करेंगे पहले प्रेश्ण को थोड़ा से समझ लीजिए क्योंकि बहुत ही important question है प्रेश्ण कहे रहा है एक दुकंदार कुल माल के आधे को 40% के लाब पर तथा सेस को क्राय मुले पर बेचता है यानि आधे माल को 40% पर और सेस को क्राय मुले पर मतलब क्या जितने मे बेच देता है ठीक है कह रहा है पूरे सौधे में दुकंदार द्वारा अरजित लाब प्रतिसत ग्याद कीजिए यानि पूरे सौधे में दुकंदार को कितने प्रतिसत का लाब हुआ तो दोस्तों इसको solve कैसे किया जाता है देखिए माल लेंगे दोस्तों इन्होंने दु दोस्तों खरिदा 100 रुपय में खरिदा और कह रहा है यहां पे एक दुकंदार कुल माल के आधे को 40% के लाभ पर आधा मतलब 50 को क्या किया है 50 माल को क्या किया चालीस बरसेंट लाब पर बेचा है यानि कि 50 को 40% मतलब क्या हो गया 50 गुणे 140 बटा 100 क्या होगा दोस्तों 50 गुड़ 140 बटा 100 यह 0 मीचे 2 0 है 2 0 उपर कट जगा 14 पच्चे 70 यानि कि 50 माल को कितने रुपए में बेचा है सत्तर रुपए में बेचा है और बचा कितना दोस्तों सेस माल है कह रहे है ना देखिए आधे माल को 40 परशेंट तथा सेस को क्राय मुले पर बेचा है यानि 100 माल 100 रुपए में खरीदा है और बचा कितना दोस्तों 50 माल 50 माल को इन्होंने कितने में बेचा 50 रुपए में बेचा ठीक है तो पूरे कितने में यह बेचा 70 रुपए यहां पर बेचा 20 परशेंट जो 40 तो टो टल यह कितने रूपए में बेचा दोस्तों 50 रूपए में बेचा और रूपए का था, 100 रूपए का था, 120 में बेचा तो कितने % का लाब हुआ 100 पे 120 यानि कि 100 पे दोस्तों क्या हो रहा है 100 रुपए को खरीदा 120 में बेज दिया तो 100 रुपए पे 20 रुपए का लाब हुआ यानि कि 20% का लाब पर बेचा यानि उसे पूरे बैपार में कितने % लाब हुआ दोस्तों 20% लाब हुआ तो आप अच्छे से solve कर लेंगे next question देखिएगा अगला question बहुत ही important है और अगला question दोस्तों देखने से पहले जो नए student है उनके लिए बता दू दोस्तों ये पंचेम publisher की ebook है आपके आगामी सभी परिशाओ अगले important है चाहे आप दोस्तों railway की exam देंगे या अधर आप दोस्तों कोई साभी government exam देंगे क्योंकि दोस्तों इस ebook में उन प्रेश्णों को सामिल किया गया है जो प्रेश्ण आपके बार-बार परिशाओं पूसे जाते हैं जो प्रेश्ण हमें साप परिशाओं में repeat होते हैं दोस्तों इस ebook में आपको 10 practice set मिल जाएगा प्लस 10 वन लाइनर सेट मिल जाएगा वन लाइनर सेट कहने का मतलब है एक लाइन में question दूसरे लाइन में answer इसे क्या होगा दोस्तों आप कम समय में ज्यादा से ज्यादा question को prepare कर लेंगे दोस्तों आपके exam में एक से दो दिन का भी time रहेगा तो इस ebook को लेके आप जरूर पढ़ लिजेगा आपके exam में काफी help मिलेगी क्योंकि दोस्तों इसमें science, general events, current affair के important questions को सामिल किया गया है जो प्रेशन आपके बार-बार परिशाओं में पूसे जाते हैं दोस्तों पंचम पब्लिशन इसकी कीमत 150 रुपए रगी ती लेकिन मेरे कहने दोस्तों यह ebook आप आपको मातर 25 रुपए मिल जागी इस ebook को दोस्तों आप ले खाहा सकते हैं तो इसका link में नीचे डिक्सपन बॉक्स में दे दिया हूं उस link के तुरू इस ebook को आप डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों यह ebook है PDF Notes की तरह है आपके mobile में ही डाउनलोड जागी आप मोबाइल से पूछे जाते हैं इसला दोस्तों एक्जाम से पहले पहले इस ebook को एक बार लेकर आप जरूर पढ़ लिजेगा तो आईए दोस्तों देखते हैं अगला question देखिएगा दोस्तों तीसरा question most important है और railway group D में दोस्तों यह 10 से 20 बार करी पूछा गया होगा 20 बार से तो कम नहीं पूछा गया होगा और railway group D में बहुत बार repeat किया है NTPC में भी repeat किया है आप back here के paper देखेंगे तो उसमें यह question आपको बहुत बार देखने को मिलेगा देखिए यह question सभी परिशाओं में भी पूछे जाते हैं देखिए question है A तथा B किसी कारे को 16 दिन में पूरा करते हैं जब कि A अकेला उसी कारे को 24 दिनों में पूरा करता है कर रहा है तो दोस्तों इसमें समझने की बात यह है बस चीज़ समझने आपको A plus B जब कर रहा है 16 दिन में और और इसमें से A कर रहा है दोस्तो अकेले 24 दिन में हम A plus B में से क्या करेंगे दोस्तो A plus B के कारे में से हम क्या करेंगे A का कारे निकाल देंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तो B का कारे आ जाएगा कहने का मतलब है इसको solve कैसे करना है A plus B A plus B का दोस्तो एक दिन का कारे क्या होगा 1 बटा 16 होगा अब दोस्तो A कितने दिन में कर रहा है 24 दिन में A का दोस्तो A का एक दिन का कारे क्या होगा दोस्तो 1 बटा 24 तभी तो 24 दिन में पूरा काम करेगा तो क्या करेंगे दोस्तो तो हम A plus B में से A को माइनस कर देंगे, तो क्या आ जाएगा? B का कारे आ जाएगा, ठीक है? तो देखिए, 1 बटा 16, A plus B हो गया, यह माइनस कर लेंगे का दोस्तों? A का, 1 बटा 24, यह माइनस कर लेंगे, अब देखिए, इसको solve करने का बहुत ही असान तरीका, क्या करेंगे दोस्तों, आप 16 और 24 का LCM क्या होगा? 48 हो जागा, ठीक है? 48 को 16 से भाग करेंगे, तो 16 तो 48 उपर 1 है, यानि कि 3 एकम 3, फिर बीच में क्या है दोस्तों? माइनस है, तो माइनस लगा लेंगे, फिर 24 तो 48 को भाग करेंगे, 24 दुना का 48, यानि कि 3 माइनस 2 बाई, क्या हो गया दोस्तों? 48, यानि कि 1 बटा 48 आ गया क्या दोस्तों? बी का एक दिन का कारे आया, तो बी पूरा कारे करने में दोस्तों, कितना टाइम लेगा? इसको ज़्या करेंगे, एक बटा 48 को, 48 बटा 1, यानि कि 48 दिन में दोस्तों, बी पूरा कारे कर लेगा, यानि कि अकेले भी कितने दिन में उस कारे को कर लेगा? 48 दिन में कर लेगा, 48 किसे option में दिया है? तो option number B में दिया है, देखिए इसको solve करने के जो trick होता है ओ होता है दोस्तो xy बटा x difference y कहने का मतलब है x की जगा 16 और y की जगा 24 यानि क्या करेंगे दोस्तो 16 गुणे 24 बटा में 16 difference 24 यानि कहने का मतलब है 16 और 24 का अंदर क्या होगा दोस्तो 24 में से 16 को घटा लेंगे तो यह हो जाएगा 8 8 से क्या करेंगे दोस्तो 16 कितने बढार में जाएगा दो बढार में 8 दुना के 16 और 24 दूना के 48 तो b का यह कार्य आ गया यहनि कि b अकेले उस कारे को कुतने दिन में करेंगा 48 दिन में और इसमें जब अंतर पूछ ले दोस्तो ए प्लस बी का दे दे और ए का दे और इसमें बी का पूछ ले तब क्या करेंगे दोस्तो ए डिफरेंस नीचे लखेंगे और प्लस वाला जो होता है दोस्तो ए इतने दिन में कर रहा है भी इतने दिन में दोनों मिलके तो नीचे क्या question चौथा question बहुत ही important है और हमेशा दोस्तों ये question परिशाओं में पूसा जाता है और ज्यादा तरी student दोस्तों इस question को छोड़ देते हैं क्योंकि समझते हैं solve करने में problem होती है कहाँ पर problem होती है कैसे solve करते हैं आपको and similarity multiply करते हैं कैसे तो xज मैं under root x से करेंगे तो x under root यह x बराबर यह क्या हो जाएगा दोस्तोını thousand बहत्तर गुणे 24 हो जाएगा ठीक है अब्यात्तर गुणे 24 करते है फिर क्या करते हैं दोस्तों factor करेंगे उसके बास इसकी value nिकालेंगे और इतना करेंगे दोस्तों इसमें चार से पांच मिनट लग जाएगा आपको solve करने में ठीक है इतना आपको नहीं करना है इसको आप बीना पेन उठाए भी solve कर सकते हैं कैसे तो option से solve करेंगे method का नाम है go through option चलिए हम option से solve करेंगे हम माल लेंगे दोस्तों x बराबर है 64 तो यहां अनडरूट 64 की value क्या होगी दोस्तों 8 होगा और 8 से 52 कितने बर में जाएगा 9 बर में क्या 24 यह 64 नौँवर में कटेगा नहीं कटेगा तो इसलिए यह वाला पहला वाला option क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा ठीक है पहला वाला option गलत हो जाएगा फिर क्या करेंगे दूसरा option चेक करेंगे माल लेंगे दोस्तो x बराबर 144 ठीक है तो यह 144 रखेंगे x की जगा 144 बता में क्या होगै दोस्तो 24 हो गया फिर बराबर यह 72 बता under root क्या होगा जाएगा दोस्तो 144 हो जाएगा under root 144 के मतलब दोस्तो क्या होता है 12 12 छक्की क्या हो जाएगा 72 और यह 24 छक्के क्या हो जाएगा दोस्तो 144 हो जाएगा यानि क्या है दोस्तो 6 is equal to 6 यानि condition जो है दोस्तो यह जो आपका समय करण है satisfied हो रहा है यानि कि x की value दोस्तो क्या हो जाएगी 144 हो जाएगी तो option निंबर कौन से सही हो जाएगा तो मैं उमीद करता हूँ दोस्तो आप इस प्रशन को भी बहुत अच्छे तरीके से समझ गयोंगे और इस टाइब के प्रशन आएगा दोस्तो तो आप ऑप्शन से सॉल्ब करेंगे और कुछी सेकेंड में आंसर दे लेंगे तो इस टाइब के से जाकर जाकर चैनल को सब्सक्राइब कर लिए नोटिफिकेशन वेल्कों कर लिए जहां आप दोस्तों मैं मैं बेसिक से पढ़ारा हूँ जीरो लेबल शेंवारा हूँ और चैप्टर वाइस पढ़ारा हूँ कुछ दुन हम दोस्तों भी मैं प्रोड़िसान होती है ओस चै आप से बुना होगा है हाँ पर प्रेस करके फेस्बूक वाट्सअप टेलिग्राम जितने भी दोस्तों आपके पास स्टटी गूरूप में सेयर जरूर करिएगा दोस्तों जो दोस्ति चैनल पर नया है जिनको दोस्तों हमारे वीडियो की डेली नोटिफिकेसे नहीं मिलती न और भी इंपोर्टन प्रिश्णों के साथ तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद